नमस्कार दोस्तों, welcome back to the Motor Torsion. तो आज की वीडियो बड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में हम कुछ ऐसा करने वाले हैं जो कि आपने शायद पहले कभी नहीं देखा होगा। मारुति सुजुकी की Brezza, टाटा की Nexon and 3xo all new जो कि सबकी पसंद पसंदीदा गाड़ी है। तो इन तीनों के बीच में हम एक Build quality का लाइव टेस्ट करके दिखाएंगे आपको एक ऐसे डिवाइस के साथ जिसके लिए हमने काफ़ी टाइम तक रिसर्च किया था। तो ये डिवाइस क्या बताता है? ये डिवाइस बताता है कि गाड़ी का जो आउटर मेटल है वो कितना मोटा है और इंटरनल स्ट्रक्चर है, जहाँ पे भी आपको लगाओगे ये सेंस करके बता देता है एक्सरे मशीन की तरह कि ये जो मेटल है वो कितना मोटा है। हालांकि ये प्रॉपर्टीज़ के बारे में नहीं बताता मेटल की। तीनों ही गाड़ियों की वैसे तो सेफ्टी रेटिंग आप सबको पता ही है, लेकिन हम जानना चाहेंगे कि इनके मेटल की मोटाई में क्या डिफरेंस है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं जल्दी से। तो उससे पहले मैं आपको बताऊंगा कि काफ़ी मेहनत करते हैं हमारे एक वीडियो के लिए, तो आप अगर चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देंगे तो हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ।
तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम Nexon से। तो ये जो डिवाइस है वो एमएम में रीडिंग बताता है मेज़र करके कि कितना एमएम में इसकी मोटाई है। तो स्टार्ट करते हैं। तो आउटर बॉडी टेस्ट करते हैं सबसे पहले हम। तो ये सबसे पहले ये इसके अंदर एक कॉइन दिया होता है टेस्ट करने के लिए, अगर वो फोर एम एम का है तो डिवाइस सही काम कर रहा है। तो ये देख लीजिए डिवाइस सही काम कर रहा है। और यहाँ पे बोनट अगर हम टेस्ट करें आउटर में, फ्रंट में, तो 1.4 mm आउटर साइड जो बोनट की जो सबसे निचला हिस्सा है। उसके बाद मिड ऑफ the bonnet अगर आप देखेंगे तो 1.3 mm इसकी मोटाई है, यानी कि ये इतना मोटा है। और उसके बाद कॉर्नर से देखेंगे बोनट तो 1.4 mm। तो ये इसका बोनट है। अब हम आगे फ्रंट फेंडर की तरफ। तो फ्रंट फेंडर इसका मोटा है काफ़ी, 2.1 mm जो है यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है मोटाई।
तो अभी Nexon के बाद हम Brezza और उसके बाद 3xo का टेस्ट करेंगे। तो वीडियो बड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, स्किप मत कीजिएगा वरना इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस कर दोगे आप।
और ए पिलर की बात करें तो 1.8 mm और ये हम आ गया साइड डोर पे 1.3 mm। तो साइड डोर है ये ड्राइवर का। और यहाँ पे मिड ऑफ the door देखोगे तो 1.3 mm। तो आउटर शीट ओवरऑल हर जगह 1.3 1.4 mm देखने को मिल रही है। यहाँ पे लोअर साइड भी देखेंगे डोर का तो 1.4 mm। तो डिवाइस जो दोस्तों हमने काफ़ी टाइम रिसर्च करने के बाद इस डिवाइस को लिया है, जिसका हमारे पास एक्यूरेसी का और सर्टिफिकेट लाइसेंस भी है। तो ये है 1.3 mm इसकी रूट। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। हम तो ये है इसका जो बूट बूट का एरिया, वहाँ पे भी देखा 1.3 mm। और ये आपने देखा बम्पर 9.3 mm इसका मोटा है बम्पर। तो कोई भी बिल्कुल अगर इसकी आपको एक्यूरेसी पे डाउट है तो मुझे कमेंट ज़रूर करना, मैं आपको वीडियोस भेजूंगा जो हमने ऑलरेडी बना रखी हैं। तो ये देखिए रियर पैसेंजर डोर जो है वो भी 1.4 mm। तो आउटर शीट जो है लगभग आपको 1.3 टू 1.4 mm देखने को मिल रही है। आगे हम बोनट के अंदर की साइड, बोनट का अंदरला हिस्सा जो है 1.7 mm। और इसके बाद अगर हम बात करें निचले हिस्से की तो ये जो क्रैश रेल्स बोलते हैं इन्हें, तो ये है 1.6 mm यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है।
तो चलते थ्री एक्सो।
तो ये तो था Nexon का टेस्ट। अब हम आ गया Brezza के पास। तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, छोटी सी वीडियो है, जल्दी से Brezza का टेस्ट करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं Brezza की टेस्टिंग से। तो ये है Brezza का बोनट जिसको हम सेंटर से अलग अलग जगह से चेक करेंगे। तो सबसे पहले ये बोनट का जो ऊपर का एरिया है 0.8 mm जो इसकी मोटाई है, जो शीट है चादर है उसकी 0.8 mm। और यहाँ एज से देख लीजिए, यहाँ पे एक एज बनता है, यहाँ पे थोड़ी स्ट्रॉन्ग है, 1.2 mm मोटाई दी गई है।
थोड़ा स्ट्रॉन्ग बनाने की कोशिश की गई है। इसके अलावा ये साइड फेंडर है Brezza का 0.9 mm यहाँ से आपको मोटाई देखने को मिल रही है। और अगेन थोड़ा अगर आप सेंटर से देखेंगे साइड फेंडर 0.7 mm यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है। और again centre of the bonnet यहाँ पे 0.9 mm आपको जो मोटाई है वो देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे फ्रंट बम्पर देख लीजिए, 8.3 mm मोटा है जो इसका फ्रंट बम्पर है Brezza का। और ये साइड डोर ऊपर की तरफ 0.8 mm और नीचे जब एजिस की तरफ जाते हैं तो 1.2 mm यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। अगेन ये टेस्ट दोस्तों टेक्निकल स्ट्रक्चर नहीं बताता कि कितना स्ट्रॉन्ग है, क्रैश टेस्ट रेटिंग नहीं बताता, लेकिन आपको आइडिया जरूर देता है कि दूसरी गाड़ी के कंपैरिजन में इसकी Build quality कैसी है। तो आप रूफ देख लीजिए, इस गाड़ी की जो रूफ की जो शीट है वो 0.8 mm और ये पीछे की तरफ जो आप देख लीजिए 0.9 mm। तो पूरी ओवरऑल गाड़ी की जो आउटर शीट है वो 0.87 और 1.2 mm के बीच में है, एजिस पे 1.2 mm। तो ये रियर है इस गाड़ी का 0.7 mm। तो ये है इस गाड़ी का रियर बम्पर। तो अगेन दोस्तों रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलेगा। काफ़ी हम मेहनत करते हैं हर एक वीडियो के लिए। तो इससे पहले हम काफ़ी गाड़ियों का टेस्ट कर चुके हैं और काफ़ी आइडिया मिल जाता है। जिस गाड़ी का टेस्ट नहीं हो, सपोज सोनेट का टेस्ट नहीं हुआ तो उसका भी हमने 3xo के साथ कंपैरिजन किया था फ्रंट क्रैश रेल्स का, तो 1.6 mm आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। Under the body chassis area ये आपको देखने को मिलता है 2.5 mm, 2.
तो भाई बने रहिएगा क्योंकि जल्दी से अब हम करने वाले हैं 3xo की टेस्टिंग और फिर करते हैं कंपैरिजन और आपको पता चल जाएगा कि तीनों गाड़ियों में क्या डिफरेंस है। तो स्टार्ट करते हैं 3xo से। तो स्टार्ट करते हैं बोनट से। तो बोनट आप देख सकते हैं इस गाड़ी का जो आउटर मेटल है 1.6 mm, जो कि अभी तक मोटा है काफ़ी। और इसके अलावा अगर नीचे की तरफ देखें यहाँ पे बोनट के लेफ्ट साइड में तो यहाँ पे 1.2 mm, तो वेरी कर रहा है 1.6 से 1.2 mm जो एजिस पे देखने को मिल रहा है। और ये फ्रंट बम्पर 9.2 mm यहाँ पे आपको इसकी मोटाई देखने को मिल रही है बम्पर की। तो और यहाँ पे अगर हम देखें पिलर्स पे, ए, ए पिलर्स पे, तो हमने ये जो कवर है ये हटा के चेक किया है, 1.8 mm आपको देखने को मिल रहा है। साइड फेंडर्स आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगेन 1.6 mm आउटर मेटल जो है इस गाड़ी का 1.6 mm के आसपास देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी मोटा है। और आप देख सकते हैं बड़ी ईजिली ये डिवाइस जो है बता देता है रीड करके, स्कैन करके। अब आ गए हम फ्रंट, फ्रंट साइड डोर पे। तो साइड डोर पे भी आपको सेम देखने को मिलता है। और यहाँ पे आप नीचे की तरफ देखोगे तो नीचे आपको under the body 1.4 mm, rear side fenders की बात करें तो अगेन 1.4 mm आपको देखने को मिल रहा है। इसके अलावा रियर बम्पर की बात करें तो 9.4 mm आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और तो पूरी जो इसका जो आउटर मेटल है वो आपको 1.4 से 1.6 mm के आसपास देखने को मिल रहा है इस गाड़ी का।
तो चलिए जल्दी से अब हम कंपैरिजन करते हैं तीनों गाड़ियों का आउटकम देखते हैं, रिजल्ट्स देखते हैं कि क्या है। तो भाई फाइनली रिजल्ट्स जो है वो सामने आ चुके हैं। आप देख सकते हैं Brezza, Xuv 3xo और Nexon. तो इन तीनों गाड़ियों का जो रिजल्ट आपके सामने है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आउटर शीट है उसमें Brezza जो है 0.7 mm से 1.2 mm ज़्यादातर जो है 1 mm के अंडर ही देखने को मिलती है, एक दो जगह 1.2 mm पे देखने को मिलती है Brezza में। इसके अलावा 3xo की देखेंगे तो 1.6 mm कॉन्स्टेंट रहती है हर जगह पे। और वहीं Nexon की बात करें तो 1.3 mm से 1.4 mm देखने को मिलती है। वहीं फेंडर्स की बात करें तो Brezza के फेंडर 0.8 mm देखने को मिलते हैं, 3xo के 1.6 mm और Nexon के सबसे ज़्यादा 2.1 mm तक आपको फेंडर्स जो है देखने को मिलते हैं, साइड फेंडर्स। और रूफ की बात करें तो 0.9 mm, 1.2 mm 3xo और उसके अलावा Nexon 1.3 mm। Again bumper देखेंगे तो 7.5 mm पिछला बम्पर और आगे वाला बम्पर जो है 8.3 mm Brezza में देखने को मिलता है। 3xo में 9.1 से 9.4 और Nexon में 9.3 mm। अंडर बॉडी की बात करें तो यहाँ पे Brezza आगे निकल जाती है, 2.4 mm आपको देखने को मिलती है मोटाई। 3xo की बात करें तो 1.4 से 1.6 mm और Nexon का हम करेक्ट रिजल्ट हम नहीं निकाल पाए। इसके अलावा अगर क्रैश रेल्स की बात करें तो तीनों ही गाड़ियों में बिल्कुल सेम रिजल्ट्स देखने को मिलता है, front crash rail internal structure की बात करें तो। तो दोस्तों ये तो तीनों ही गाड़ियाँ टेस्टेड है, लेकिन इस डिवाइस से काफ़ी हेल्प तब मिलती है जब गाड़ी टेस्टेड नहीं है और उसका हम कंपैरिजन करते हैं 5 स्टार रेटेड गाड़ी के साथ। तो वैसे तो ये डिवाइस जो है प्रॉपर्टी नहीं बताता है मेटल की, ना ही टेक्निकल डिज़ाइन बताता है, क्योंकि ये सब चीज़ें जो है एक्चुअल क्रैश टेस्ट में ही पता चल पाती हैं। तो इन तीनों ही गाड़ियों की Build quality के बारे में आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इससे पहले हम काफ़ी गाड़ियों का Build quality test कर चुके हैं, जैसे कि, अ, सोनट जिसका अभी टेस्ट नहीं हुआ है, तो ऐसी काफ़ी गाड़ियों का टेस्ट कर चुके हैं। आप चैनल पे जाके वो वीडियोस भी ज़रूर देखिएगा और हमें कमेंट करके बताइएगा कि और आप किस गाड़ी के साथ कंपैरिजन देखना चाहते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगी तो सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you for watching. जय हिंद।